बीएस इंटर कॉलेज के 11 वर्ष पूर्ण होने पर हुआ भव्य कार्यक्रम का आयोजन। आपको बता दें, बरौली अहीर के Chamrouli में स्थित बीएस इंटर कॉलेज के 11 वर्ष पूर्ण होने के साथ ही साथ नवीन बीएस कन्वेंट स्कूल का भी उद्घाटन किया गया। कार्यक्रम में खंड शिक्षा अधिकारी महेश चंद्र पटेल मुख्य अतिथि के रूप में रहे। कार्यक्रम की शुरुआत मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलित कर की गई। कार्यक्रम में पहुंचे अतिथिगणों का साफा पहनाकर फूल मालाओं के साथ स्वागत किया गया। कार्यक्रम में पहुंचे अतिथिगणों ने बीएस इंटर कॉलेज की सफलता पर विद्यालय संचालक मुकेश चंद को बधाई दी और साथ ही साथ विद्यालय के उज्जवल भविष्य की कामना की। मुकेश चंद ने बताया कि समाज के सहयोग से आज बीएस इंटर कॉलेज के 11 वर्ष सफलतापूर्व हो चुके हैं। वहीं प्रधानाचार्य ने कहा कि 11 वर्षों में बीएस इंटर कॉलेज से निकले हुए छात्रों ने अलग अलग क्षेत्र में अच्छा मुकाम हासिल किया है, आगरा का नाम रोशन किया है। उन्होंने कहा कि शिक्षा के बल पर व्यक्ति बड़े से बड़ा मुकाम हासिल कर सकता है और सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है।
बीएस इंटर कॉलेज में आज किस तरह का कार्यक्रम रखा गया जिसमें आप शिरकत कर रहे हैं?
आज बीएस इंटर कॉलेज Chamrouli में इस इंटर कॉलेज के 11 वर्ष पूर्ण होने पर एक कार्यक्रम रखा गया था और बीएस कॉन्वेंट कॉलेज यहाँ पे बीएस कॉन्वेंट स्कूल एक खोला गया है जिसका उद्घाटन कार्यक्रम था, जिसमें यहाँ पे सभी लोग उपस्थित हुए। यहाँ अखंड रामायण का पाठ इनका कराया गया था और सारे गांव के लोग उपस्थित हुए, सभी अतिथि लोग उपस्थित हुए हैं। इनके उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं। इसी तरह से ये आगे बच्चों के भविष्य के लिए कार्य करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
बीएस इंटर कॉलेज के 11 वर्ष सफलतापूर्वक पूर्ण हुए हैं, तो इसकी सफलता पर क्या कुछ कहेंगे?
जी जी, ये इनका एक संघर्ष रहा है, ये एक टीम भावना से ही कोई कार्य होता है। इन्होंने बहुत ही समाज का सहयोग लेते हुए और जो अपने आसपास के पड़ोस के बच्चों का भविष्य सुधारने के लिए कार्य किया है, तभी इनका विद्यालय सफल हुआ है। और इसी तरह से हम कामना करते हैं ईश्वर से कि ये आगे भी सफल हो।
बीएस इंटर कॉलेज के आज 11 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं। 11 वर्ष पहले जब 30 जून 2013 को इसकी स्थापना करके प्रारंभ किया गया और अब एक नया भवन बनाया गया जिसमें बीएस कॉन्वेंट इंग्लिश मीडियम चलेगा। और अब इस पहले जो सुविधाएं नहीं थी, इस बार और सुविधाएं बढ़ाई गई हैं, जिसमें स्मार्ट क्लासेस वगैरह भी रहेंगी और जितना भी हो सकेगा सारी सुविधाएं दी जा रही हैं। और बीएस इंटर कॉलेज की ये खासियत रही है कि विगत 4 वर्ष से आगरा मेरिट लिस्ट में कोई ना कोई छात्र रहा है और यही आप लोगों का सहयोग और वो है कि जिससे
सर, कहीं ना कहीं टीचर्स जो हैं उनका योगदान रहता है, तो
हाँ बिल्कुल हमारे पूरे जो हमारे प्रधानाचार्य जी और सारे अध्यापकगण अध्यापिकागण उनका विशेष सहयोग है। और मैं तो ये भी कहूँगा कि मतलब अभिभावकों का भी और छात्रों का भी विशेष सहयोग रहता है इसी वजह से, क्योंकि आसपास आप लोग देखेंगे तो 2000 से ऊपर की स्ट्रेंथ किसी भी विद्यालय में आपको नहीं मिलेगी।
देखिए, आज बड़ा सौभाग्य का दिन है कि हमारे बीएस इंटर कॉलेज के प्रबंधक और अध्यक्ष महोदय ने इनके 11 वर्ष पूर्ण होने पर ये आयोजन किया है। इसके अतिरिक्त इंग्लिश मीडियम का एक कॉन्वेंट नया भवन बना करके तैयार किया, उसका भी उद्घाटन किया गया है। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि Chamrouli जैसे पिछड़े हुए क्षेत्र में, जो अब विगत एक वर्ष से नगर क्षेत्र में आया है, इससे पहले ग्रामीण क्षेत्र था, ऐसे ग्रामीण परिवेश में आपके द्वारा एक विद्यालय की स्थापना करके और बच्चों को जो शिक्षा दी है, शिक्षा की ओर जो अग्रसर हुआ है, इन्होंने हर समाज के बच्चों को यहाँ पर शिक्षा दी है, गरीब लोगों को आर्थिक रूप से मदद करके, फीस माफ़ करके, और आज इनके विद्यालय में 2000 से भी अधिक छात्र यहाँ पर शिक्षा ग्रहण करते हैं। तो ऐसे प्रबंधक जी को और ऐसे विद्यालय के जो भी संचालक लोग हैं, उन सब के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ आगामी भविष्य के लिए कि ये इसी तरह से बच्चों की शिक्षा की ओर अग्रसर होते हैं।
के नेतृत्व में बीएस इंटर कॉलेज लगातार आगे बढ़ रहा है और आज 11 साल पूर्ण हुए हैं, बड़ा ओकेजन रखा गया, क्या कुछ कहेंगे?
इसमें कोई शक नहीं है कि देखिए, विद्यालय वही आगे बढ़ता है जहाँ पर एक टीम भावना होती है। मैं अपने शिक्षकगणों का इतना सहयोग है और समाज का सहयोग है कि आज उसके बदौलत आज हम बिल्कुल चोटी पर हैं और हर साल हमारा एक न एक बच्चा 10 टॉप में आगरा में आता है।
जब आपके स्कूल से इन 11 वर्षों में कहीं ना कहीं जो छात्र पढ़कर आगे उन्होंने नाम रोशन किया होगा, इंजीनियर बने होंगे, डॉक्टर बने होंगे, आईपीएस बने होंगे, उस समय कितनी खुशी होती है?
जी बिल्कुल सही बात है। हमारे यहाँ से एयरफोर्स में, पुलिस में और अन्य जगहों पर विद्यार्थियों का सेलेक्ट हुए हैं। जिस समय सेलेक्ट होने की सूचना मिलती है तो बेहद खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, क्योंकि जो बच्चा हमारे यहाँ से पढ़ा हुआ है आज वो अपने लक्ष्य को प्राप्त कर रहा है।
शिक्षा आज के दौर में कितना बड़ा साधन?
शिक्षा के बिना तो कुछ है ही नहीं, अंधा समझो। इसलिए शिक्षा सबसे बड़ी बात है और शिक्षक एक समाज की रीढ़ की हड्डी होता है। अगर शिक्षक सही है, बच्चा सही है, गार्जियन सही है, तो बच्चा की कोई सूरत नहीं है कि बच्चा न निकल पाए। बच्चा अपनी चरम को छू करके रहेगा और वही हमारा प्रयास है लगातार।
तमाम और भी विद्यार्थी उनके लिए क्या मैसेज है सर?
जी, विद्यार्थियों के लिए कि जो बच्चे आगे बढ़ गए हैं, 10 टॉप में आते हैं, नौकरी भी लग गई उनकी, तो उनको उनका फॉलो करना चाहिए ताकि उनके कदमों पर चल के उनको भी सफलता मिले।
सर, जिस तरीके से आज बीएस इंटर कॉलेज के 11 वर्ष पूर्ण हुए हैं और एक कार्यक्रम रखा गया है, उसकी सफलता पर क्या कुछ कहेंगे?
मैं सबसे पहले तो बीएस इंटर कॉलेज के प्रबंधक सभी स्टाफ को हार्दिक बधाई देना चाहता हूं कि शिक्षा के क्षेत्र में जो एक कॉन्वेंट की इस पिछड़े वर्ग क्षेत्र में जो स्थापना की गई है, उसके लिए मैं बहुत बहुत उनका आभार क्यों करना चाहता हूं कि पहले तो हिंदी मीडियम था और 11 वर्ष पूर्ण होने के बाद सभी उनके बहुत पात्र हैं, उन्होंने काफ़ी शिक्षा में क्षेत्र में जगत भी कार्य किया है। और ऐसे में कि जो शिक्षा ही आज के समय में शिक्षा पर जो बच्चों को शिक्षा दी जा रही है, शिक्षा का जगत है तो पहले तलवार से लड़ाई लड़ी जा सकती, लेकिन आज का युग एक शिक्षा में कलम से जो जीतेगा वही जीतेगा। अन्यथा इसके लिए मैं आपका सभी को, मीडिया प्रभारी चाहे वहाँ के स्टाफ, सभी ग्रामवासियों को मैं बहुत बहुत आभार धन्यवाद देता हूँ। जय हिंद, जय।
कहते हैं टीचर का राष्ट्र निर्माण में बहुत बड़ा योगदान होता है, तो क्या कुछ कहेंगे?
बिल्कुल साहब, इसमें दो राय नहीं है कि ये हमारे एक गुरु जो होती है वो माँ तो होती है, लेकिन दूसरा जो गुरु होता है हमारा वो शिक्षक होता है। और शिक्षा के जगत में जो हमकी उत्तम की जो श्रेणी तक ले जाता है उससे ज़्यादा कोई हमारा नहीं होता है। शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने बहुत बड़ा एक गुरु का बहुत बड़ा योगदान होता है और वही हमारी भविष्य की उपलब्धि करता है।